जी हाँ दोस्तों, काफ़ी लंबे इंतज़ार के बाद हरियाणा सरकार ने Haryana Police Commando की कुछ पोस्ट निकाली हैं। आज की वीडियो में हम इन्हीं के बारे में बातें करेंगे, कितनी पोस्ट हैं, इसकी Last Date क्या है, कब से ये स्टार्ट हो रहे हैं और इसके बाद इसमें उम्र कितनी दी गई है, Fees कितनी है, वैकेंसियाँ कितनी हैं, अलग अलग कैटेगरी में कितनी पोस्ट दी गई हैं, सब कुछ इस वीडियो में आपको बताऊंगा। और लास्ट में पूरा स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस भी बताऊंगा कि कैसे आपको ये फॉर्म अप्लाई करना है। तो चलिए बिना देरी किए हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं हमारे चैनल YouTube हिंदी। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहले हम देख लेते हैं इसकी जो डेट्स हैं वो इंपॉर्टेंट डेट्स कौन कौन सी हैं। तो देखिए, ये जो फॉर्म है ये स्टार्ट 14 जून से होना था, लेकिन ये 15 जून से यानी कि कल से स्टार्ट हुआ है। और इसकी जो Last Date है वो 29 जून 2021 है। और यहाँ पर जो Fees भरने की Last Date है वो 5 जून 2021 है। यानी कि अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो आप इस फॉर्म को 29 जून तक रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। और जिन लोगों ने रजिस्ट्रेशन कर दिया है उन, उनको सिर्फ Fees पेड करनी है, वो 5 जुलाई तक Fees पेड कर सकते हैं। Admit Card के बारे में यहाँ पर कोई भी नोटिफिकेशन अभी से नहीं बताया गया है और जो एग्ज़ाम होगा वो कब होगा इसके बारे में भी अभी से नहीं बताया गया है। इसके बारे में जल्दी ही कोई इन्फॉर्मेशन आएगी तो उस पर भी हम एक जल्दी ही वीडियो बना देंगे। यहाँ पर अब हम देख लेते हैं Fees के बारे में। तो जनरल जितने भी स्टूडेंट हैं उन सब के लिए सौ रुपये Fees है। इसके अलावा E W S, S C, B C जो मेल कैंडिडेट हैं उनके लिए पच्चीस रुपये Fees है। वैसे मैं आपको बता देता हूँ कि ये फॉर्म सिर्फ मेल के लिए है, फीमेल के लिए नहीं है। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप या एक्स सर्विसमैन से आते हैं तो आपकी कोई भी Fees नहीं लगेगी। Fees को आप किसी भी मोड के द्वारा पेड कर सकते हैं, चाहे ऑनलाइन हो या फिर ऑफलाइन हो, दोनों ही माध्यम से Fees पेड हो सकती है। पोस्ट की बात करें तो टोटल 520 पोस्ट दी गई हैं। एज की बात करें तो 18 से 21 साल यहाँ पर एज दी गई है जनरल के लिए। अगर आप S C S T category हैं तो वहाँ पर तीन और पाँच साल की आपको छूट मिलती है, वो आप यहाँ पर कैलकुलेट करके देख सकते हैं। इसके बाद अब आती है पोस्ट। पोस्ट देखिए यहाँ पर दी गई है Male Constable Commando Wing की, जो कि Group C के अंदर आता है और इसकी जो योग्यता है वो ट्वेल्थ पास है। अगर आप बारहवीं पास हैं तो इस फॉर्म को आप बिल्कुल भर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं अलग अलग कैटेगरी वाइज पोस्ट। तो जनरल के लिए 224 पोस्ट हैं, एससी के लिए 104, बीसीए के लिए तिरासी और बीसीबी के लिए सत्तावन पोस्ट दी गई हैं और ईडब्ल्यूएस के लिए 52 पोस्ट दी गई हैं। टोटल यहाँ पर 520 पोस्ट दी गई हैं। तो चलिए, ये चीज़ तो आपने आसानी से जान ली है। अब हम जान लेते हैं कि आपको इसे ऑनलाइन अप्लाई कैसे करना है। ऑनलाइन अप्लाई करने के लिए आपको यहाँ ऑनलाइन अप्लाई में रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। इसके बाद आप इसे step by step online apply कर सकते हैं। और इस वेबसाइट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप इसकी और ज़्यादा जानकारी जानना चाहते हैं तो यहाँ डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके इसके बारे में और भी अच्छे से जान सकते हैं। तो अगर आप हरियाणा की एग्ज़ाम्स की तैयारी नहीं कर रहे हैं या हमारे हरियाणा करंट अफेयर्स नहीं पढ़ रहे हैं तो जल्द से जल्द इन्हें कंटिन्यू पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए, क्योंकि जल्द ही इनके एग्ज़ाम्स भी शायद आपको देखने को मिल जाएँ। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप इस फॉर्म को फिल करना है। आप घर बैठे ही इसे अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे आपके सामने A D V बाईस जीरो इक्कीस dot H R Y S S C dot in website खुल के आ जाएगी। वैसे इसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां पर जाकर भी इसे ओपन कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर इसे आपको अप्लाई कैसे करना है ये जानने के लिए आपको साइड में जो ये वीडियो दिख रही है इस पर क्लिक करना होगा। इसमें मैंने इस फॉर्म को भरने का स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताया हुआ है।